Hello and Welcome Back जब हम बात करते हैं Ancient Western Philosophy की या फिर जब हम बात करते हैं Classical Political Philosophy की तो हमारे माइन्ड में जो इमेज बन कर आती है वो आती है एक ट्रिनिटी की जिसमें शामिल है सबसे पहले Socrates, दन उसके बाद Plato, दन उसके बाद Socrates जिनको consider करा जाता है As the Founder Fathers of Classical Political Philosophy So आज इस वीडियो में इस 5-Minute Fundah में हम थोड़ा बहुत जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार Plato and Aristotle कौन थे इनके क्या-क्या main creations रही हैं इनके क्या-क्या important work रहे हैं So आई ये वीडियो को start करते हैं और जानते हैं Plato and Aristotle को So आई ये first of all बात करते हैं One of the Western Classical Philosopher के बारे में जो की है Plato जिनको consider करा जाता है As the founder of Western Political Philosophy ये जो है one of the greatest Western Philosopher रहे हैं And of course इनको आप कह सकते हैं One of the greatest classical Western Philosopher भी इनकी philosophy का इतना गहरा प्रेभाव रहा है पूरी की पूरी दुनिया की philosophy पर क्योंकि अभी भी हम जो है काफ़ ज़ादा guided होते हैं Western Political Philosophy से इनका जो जनम है वो Athens में हुआ है 472 BC में इनकी जो political philosophy थी वो normative थी यानि की value loaded थी यानि की राजा जो है कैसा होना चाहिए समाज जो है कैसा होना चाहिए इन सभी पर इनका ज़्यादा focus रहा है इनकी जो philosophy थी वो काफ़ ज़्यादा idealistic थी radical थी और कही ना कही इनकी जो philosophy है वो हमको utopic भी देखने को मिलती है इनको consider करा जाता है as the founder of western political philosophy और इनको father of idolism भी कहा जाता है क्योंकि ये जो है काफ़ ज़्यादा focus जो है idea पर देते थे and Plato जो है was the first to use dialectic method in political philosophy Plato ही एक ऐसे पहले philosopher रहे हैं जिनोंने अपनी philosophy में अपने political work में dialectic method को जो है सबसे पहले use किया अगर हम बात करें dialectic method की तो आप इसको relate कर सकते हैं dialogue से कोई भी systematic argument से आप जो हैं इसको relate कर सकते हैं and भही अगर हम बात करें इनके कुछ main creations के बारे में इनके कुछ main works के बारे में तो इनोंने लगबग 36 जो हैं किताबे लिखी हैं जिसमें 35 जो हैं dialogue है and 13 जो हैं letter हैं अब देखिए ये जो हैं student रहे हैं Socrates के and Socrates जिनोंने कुछ नहीं लिखा उनके बारे में जो भी हमें जानने को मिलता है जो भी उनके philosophy को हमें जानने का मिलता है वो हमें plateau की जो writings हैं उनहीं से मिलता है ठीक है and ये जो plateau की जो creations रही हैं जो important work रही हैं या फिर जो इनकी books रही हैं ये हमें किसी not के form में देखने को नहीं मिलती हैं generally इनकी जो books हैं वो हमें dialogue की form में देखने को मिलती है इन्होंने कोई treatise या text की form में अपनी जो books हैं उनको नहीं लिखा बलकि dialogue की form में इन्होंने अपने book को जो है publish किया है जिसमें अगर हम main books के बारे में बात करें तो इसमें आता है सबसे पहला Apology of Socrates इसके बाद आप देख सकते हैं इनका one of the most prominent जो work रहा है वो रहा है The Republic जो की 375 BC में इन्होंने publish किया जिसका title था concerning justice जायतर जो इनके ideas हैं जो भी इनके thoughts हैं वो हमें इनकी जो ये book है The Republic इसी में देखने को मिलते हैं इसके बाद इनकी second book रही है The Statesman जो की 367 या फिर 361 BC में देखने को मिलती है एन्ड जो इनकी third जो most prominent work रहा है वो रहा है The Laws जो की 347 BC में इन्होंने publish किया है अब हम बात कर रहे हैं one of the greatest political philosopher जिनको लगबग हर एक subject के बारे में knowledge थी हर एक field में knowledge थी चाहे वो field हो, चाहे वो subject हो biology से related, चाहे वो subject हो, ethics से related चाहे वो subject हो, political science से related चाहे वो subject हो, other subjects से related इनको लगबग हर एक field में इतनी knowledge थी जिनको consider करा जाता है as the father of political science as the father of political realism founder of historical and comparative methods constitutionalism and formal logic हम बात कर रहे हैं Aristotle के बारे में जो की student रहे हैं, plateau के and जिनोंने उनकी academy के अंदर रहते होए सिक्षा जो है grand curry and young Alexander the great of Macedonia को tutor के तौर पर 6 या फिर एक साल जो है उनको सिक्षा जो है प्रदान की, जिनको consider करा जाता है as the father of political science Aristotle ने जो है 335 BC में एक अपना school जो है establish किया एक Athenian school जो है establish किया जिसको हम Lysam के नाम से जानते हैं वहाँ पर जो है ये काफी ideas को, thoughts को जो है share किया करते थे knowledge दिया करते थे इन्होंने जो है attempt किया convert the utopian ideas of plateau into rational theory जो भी plateau के ideas थे, utopian जो ideas थे उनको reality में इन्होंने जो है rational theory में convert किया अगर हम इनके कुछ main creations के बारे में बात करें इनके कुछ main important work के बारे में बात करें तो इनका जो main creation रहा है वो रहा है the politics जो की 350 BC में जो है ये जो है publish करते हैं जिसका main topic ये था कि नगर राज्य जो पॉलिस जो word है उसी से जो है politics सब्द जो है निकल कर आया है इसके अंदर ये नगर राज्य के बारे में बात करते हैं बताते हैं कि आखिर नगर राज्य जो है कैसा होना चाहिए इसका बात जो इनकी second book आती है वो है दा रिहो ट्रिक जिसके अंदर ये बताते हैं कि जो अलंकार शास्त्र है वो क्या है दैन यूडेमियन भी इनकी एक काफी most important work है जिसमें ये on the soul के बारे में बात करते हैं जो की लगबग 340 BC के अंदर publish होती है ये भी इनकी काफी most important work है the constitution of Athens जो की 328 BC, 322 BC में जो है publish होती है ये भी काफी important work है तो ये जो है इनके कुछ important work रहे हैं अगर हम बात करें प्लैटो एंड एरिस्टोटल की इनकी relation कैसा था तो देखे प्लैटो एंड एरिस्टोटल का जो relation था सीम वैसा ही था जैसा की J.S. Mill and Bentham का दोनों ने दोनों ने ही अपने mentors के जो सिद्धान थे जो theories थी जो ideas थे उसके एक बड़े भाग का खंडन करकर एक नई नीव जो है रखी एक नई thought जो है वहां सर निकाल कर लोगों को दिये सो यह जो है प्लैटो एंड एरिस्टोटल जो है काफ़ ज़्यादा most prominent classical political philosopher रहे हैं जिनकी philosophy से इतने ज़्यादा प्रभावित हैं पूरी की पूरी दुनिया इतने ज़्यादा guided हुई है कि आप सोची सकते हैं ठीक है और यूरो सेंटरिजम के चलते भी आप जो है काफ़ ज philosophy से सो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही I just hope कि आप जान गई होंगे कि प्लैटो कौन है अनिस्टोटल कौन है इनके बारे में अधिक जानना है तो आप description box चेक करें वहापर वीडियो की link जो है हमने provide कराए हैं